प्रिय श्रीमती यीशु मसीह, जीवित परमेश्वर का आत्मा हम पर सांस फूंके। हम आपकी छलनी को लें और उसके नीचे जिए प्रभु। हर दिन हमारे फेफड़ों और हमारे प्राणों में पवित्र आत्मा की ताजी हवा की सांस लें। हम केवल आपके वचन के द्वारा जी सकते हैं, हर एक उस वचन से जो इस युग के लिए आपके मुंह से निकलता है जिसमें हम जी रहे हैं। हमने आपकी स्वर्गीय चीजों का स्वाद चखा है और आपके वचन को अपने हृदय में रखा है। हमने आपके वचन को हमारे सामने प्रकटीकरण में आते देखा है और हमारा संपूर्ण प्राण उसमें लिपटा हुआ है। इस संसार और संसार की सारी चीजें हमारे लिए मरी हुई हैं। हम आपके बीज जीवाणु वचन हैं जो आरंभ से ही आप में थे, यहाँ खड़े हुए हैं, आपके बीज जीवन को खींच रहे हैं। आपका बीज आपके पूर्व ज्ञान के द्वारा हमारे हृदयों में है। आपने हमें पहले से ठहराया ताकि किसी और चीज के जरिए से ना खींचे, बल्कि टेपों पर आपके वचन, आपकी आवाज के जरिए से ही खींचे। आंखों का युग आ गया है, आपकी दुल्हन के लिए आपके आगमन के अलावा कुछ भी नहीं बचा है। हमारी छलनी आपका वचन है, मलाकी चार, यहोवा यूं कहता है। हम आपके वचन को अपने हृदयों में बोए और यह संकल्प लें कि हम न तो दाएं हाथ की ओर मुड़ेंगे और न ही बाएं हाथ की ओर, लेकिन अपने जीवन के सारे दिनों में इसके प्रति सच्चे रहेंगे। पिता, हम पर जीवन के पवित्र आत्मा को भेजें और अपने वचन को हमारे लिए जिलाएं, जिससे कि हम आपको प्रकट कर सकें। हमारे हृदयों की इच्छा आपके लिए सच्चे बेटे और बेटियां बनना है। हम आपकी आवाज की उपस्थिति में बैठे हैं, परिपक्व हो रहे हैं, अपने आप को आपके साथ जल्द ही होने वाले विवाह भोज के लिए तैयार कर रहे हैं। राष्ट्र टूट रहे हैं, संसार टूटकर बिखर रहा है। भूकंप कैलिफोर्निया को हिला रहा है, जैसा कि आपने हमें बताया था कि ऐसा होगा। हम जानते हैं कि बहुत जल्द इसका 1500 मील का हिस्सा 3 या 400 मील चौड़ा हो सकता है, 40 मील नीचे उस बड़े विभंग में डूब जाएगा। लहरें केंटकी राज्य तक उठेगी और जब ऐसा होता है तो यह संसार को इतना जोर से हिला देगा कि इसके ऊपर की हर चीज हिल उठेगी। आपकी अंतिम चेतावनी आगे जा रही है।
संसार पूरी तरह से अस्तव्यस्त हो चुका है, लेकिन इस समय के दौरान आपकी दुल्हन आप में और आपके वचन में विश्राम कर रही है, स्वर्गीय स्थानों में एक साथ बैठी हुई है, जबकि आप हमसे बात करते हैं और हमें रास्ते में आश्वासन देते हैं। हम कितने धन्यवादित हैं पिता कि हम बस बटन को दबा सकते हैं और आपकी आवाज को हमसे बात करते हुए सुन सकते हैं, जो हमें प्रोत्साहित करती और हमें बताती हैं। छोटे झुंड मत डर, मैं जो कुछ भी हूं तुम भी वारिस हो। मेरी सारी सामर्थ तुम्हारी है। मेरी सर्वसामर्थ तुम्हारी है क्योंकि मैं तुम्हारे बीच खड़ा हूं। मैं डर और विफलता को लाने नहीं आया हूं, बल्कि प्रेम, साहस और योग्यता को लाने आया हूं। सारी सामर्थ मुझे दी गई है और ये तुम्हारी है कि इसका उपयोग करो। तुम वचन को बोलो और मैं इसे पूरा करूंगा। यह मेरी वाचा है और यह कभी विफल नहीं हो सकती। हे पिता, हमें डरने की कोई बात नहीं है। आप हमें अपना प्रेम, साहस और योग्यता देते हैं। आपका वचन हमारे अंदर है कि इसका उपयोग करें जब हमें इसकी आवश्यकता हो। हम इसे बोलते हैं और आप इसे पूरा करेंगे। यह आपकी वाचा है और यह कभी विफल नहीं हो सकती। मरणहार शब्द इसे व्यक्त नहीं कर सकते कि हम कैसा महसूस करते हैं पिता, लेकिन हम जानते हैं कि आप हमारे हृदय और प्राण के अंदर देखते हैं, क्योंकि हम आपका एक भाग हैं। हम कितने धन्यवादित हैं कि आपने संसार को इस अंतिम समय में आपकी आवाज़ सुनने का एक जरिया प्रदान किया है। हर हफ्ते आप संसार को अपने दूत संदेशवाहक को सुनने के लिए आमंत्रित करते हैं, जब आप हमें भेड़ों का भोजन खिलाते हैं जो हमारे लिए संग्रहित किया गया है, ताकि हमें आपके वापस लौटने तक हमें पोषण करे। हम आपसे प्रेम करते हैं पिता। भाई जोसेफ ब्रन्हम। संदेश पैंसठ शून्य आठ दो दो ई एक विचारशील मनुष्य की छलनी। समय दोपहर बारह बजे जेफरसनविले समय। वचन गिनती अध्याय उन्नीस आयत नौ, इफिसियों अध्याय पाँच आयत बाईस से छब्बीस।